परमेश्वर की नाम की महिमा हो बाइबल सारांस में हबकूक की किताब की सारांस को देखेंगे हबकूक हबाक यानि गले लहाना ये शब्द से हबकूक गले लहाने वाला शब्द आया है लोहों के परमिश्वर से दूर जाने के समय में भी परमिश्वर के साथ रहने वाला बविश्यवक्ताता हबकूक दर्मी जन विश्वा से जीवित रहता है ये सच्छाई हबकूक को भली बांदी ज्याद हो गई थी समय एवस्तान इशापुर चेसो साथ के समय काल में यहुदा में लिखी गई ये पुस्तक लेगक पत पहला अध्याई पहला आयत तीसरा अध्याई पहला आयत से स्पस्ट होता है कि हबखुक लेगक है वह इरमिया, एजेकेल, दानियल और जपनिया के समय जीवित रहा प्रि हब कुक ने बविशिद्वानी की इशापुर 626 में नेबो पोलासर द्वारा आरंब किये गई युद्ध को उसके पुत्र नेबकत निशर ने जारी रखा और इशापुर 612 में निन्वे का विनाश करके असूर सेना को हरां की और और बाद में करक्मीश की और बहाया इशापुर 605 में उसने उने पूर्ण रूप से हराया अशूर की सहायता के लिए आये फिरोन नकों का सामना करने समय यहुता का राज्जा योसिया मारा गया योसिया ने देश में आत्मिक उन्नती स्तापित की परंतु आने वाली पेडी ने इस बात को अंदेका करके देश में ग्रिनित कारिये किये दुष्टता के कामों को देखकर भी मोनदारित परमेश्वर के सामने प्रविश्य वक्ता प्रशन रखता है विश्य साथ ऐईप की समान परमेशर से प्रशन करने वाला बविश्य वक्ता, परमेशर के सर्वोच अतिकार के दर्शन से वह अपने विश्वास को दृढ करता है, परमेशर की अराधना उसकी बहुधिक वह ततकाल मिलने वाले अनुग्रवों के कारण नहीं की जाती है, व प्रमुक्पद दूसरा विबाजन हबकुक द्वारा स्तूती यानि परमेश्वर की दया के लिए हबकुक की प्रात्ना हबकुक परमेश्वर की दया स्मरन करता है परमेश्वर के चुटकारे पर हबकुक का बरोसा यही हबकुक बविश्यवक्ता किताब की सारांस God bless you all God bless you all God bless you all God bless you all झाल झाल